नमस्कार दोस्तों, मैं Abhishek Mishra, team CLC chemistry faculty. IUPAC, isomerism, GOC, hydrocarbon ये टॉपिक हो गए हैं। अब आज अपने डील करेंगे halogen derivative, Grignard reagent, alcohol, phenol, ether. ठीक है, इसमें भी 75 क्वेश्चन होंगे और वही रूटीन रहेगा। कोशिश की जाएगी कि आपको थ्योरी साथ साथ बताई जाए। जैसा कि फर्स्ट क्वेश्चन है, the following reaction is known as. Simple reaction का नाम दे रखा है, Halogen Derivative का क्वेश्चन है। C two H five C L S O C L two pyridine के प्रेजेंस में C two H five C L plus S O two. यह हैलाइड बनाने का, एल्किल क्लोराइड बनाने का Best मेथड है। पहली बात तो यह है, इसमें यह भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौन सी रिएक्शन एल्किल क्लोराइड बनाने की Best मेथड है। ठीक है, इसमें तो S O C L two C L आ गया, तो इसमें आंसर होगा डार्जन प्रोसेस। ठीक है, कौन सा होगा? डार्जन प्रोसेस। अब इसमें आपको क्या पढ़ना है, इसमें फिंकलस्टीन रिएक्शन आपको पढ़नी है, स्वार्ट रिएक्शन आपको पढ़नी है, डार्जन हो गया यहाँ पे, हुंसदीकर रिएक्शन पढ़नी है, नेम रिएक्शन। रिएक्शन दे के पूछ लेगा कि कौन से रिएक्शन है, स्वार्ट रिएक्शन है, फिंकलस्टीन रिएक्शन है। ठीक है, तो आप उसके बारे में देखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये तो सिंपल फैक्ट वाइज क्वेश्चन था, ये देखते हैं। एक एल्कीन है, उसकी एनबीएस के साथ रिएक्शन। एनबीएस जानते हो आप, एनबीएस क्या है? एन ब्रोमो सक्सिनामाइड। क्या है? N bromo succinimide. इसका काम क्या होता है? डबल बॉन्ड या बेंजीन के ठीक बगल से एच हटा के क्या लगाना है? Br। क्योंकि एनबीएस डबल बॉन्ड के ठीक बगल से एच हटाओगे वहां फ्री रेडिकल बनेगा। फ्री रेडिकल देख लेना कौन सा अधिक स्टेबल है। जैसे इस क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं यहीं पे, ठीक है, सी एच टू और यहाँ क्या है? फ्री रेडिकल। ठीक है ना, इसको अगर हम ऐसे लिख दें तो कोई दिक्कत है? देखो कोई दिक्कत नहीं। बी आर फ्री रेडिकल अगर इस पे करते तो यहां आ जाता बी आर, और अगर इस पे बी आर फ्री रेडिकल करेंगे तो ये आ जाएगा double bond C H two B R. बोलो भाई, सही है। अब ये तो हमारा है कौन सा प्रोडक्ट? माइनर।
और ये क्या है? मेजर, ठीक है ना, मेन प्रोडक्ट आपका ये है। तो इसमें ऑप्शन में कौन, ये ऑप्शन में भी नहीं है, आंसर कौन सा होगा? थर्ड, ठीक है। दोनों हमने कर दिया, अगर मेजर माइनर दोनों पूछा जाए तो आप ऐसे करना, ठीक है। Next question, acetone is mixed with bleaching powder to give. Acetone, bleaching powder, C S three C double bond O C S three C A O C L C L, ये दिया हो, या सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, ये तो ब्लीचिंग पाउडर है, ये क्या है? Bleaching powder. अपने आप में एक क्वेश्चन है कि ब्लीचिंग पाउडर का फॉर्मूला क्या होगा, इनऑर्गेनिक में ये भी पूछा जाता है। सी ए ओ एच का whole twice plus C L two, ये भी दिया हो, या बेस कोई दे रखा है N A O H plus C L two, ये भी दे रखा होगा। तो ये कौन सी रिएक्शन शो करेगा, इस पर विचार करना आपको। कौन सी रिएक्शन है? Iodoform test. कौन सी रिएक्शन होगी? Iodoform test. तो इसमें आयोडोफॉर्म होगा तो ये क्या बन जाएगा? C H C L three plus C S three C O O whole twice, यहाँ क्या हो जाएगा? सी ए। ये आंसर होगा। तो आंसर कौन सा है? क्लोरोफॉर्म। कौन सी रिएक्शन है ये? आयोडोफॉर्म। ठीक है बात। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्लोरोफॉर्म, एनसीईआरटी <clears throat> की बात है ये। क्लोरोफॉर्म, क्लोरोफॉर्म को वायु तथा सूर्य प्रकाश में खुला रखने से बनता है। प्योर जानबूझ के लिखा गया एनसीईआरटी का क्वेश्चन है। C S C L three air के साथ क्या बनेगा? Phosgene gas, C O C L two. थोड़ी सी बात करें, थोड़ा सा इसमें विचार करें, इसी को phosgene gas C O C L two कहते हैं। सी ओ सी एल टू का आईयूपीएसी नेम बता सकते हो? देखो C O C L C L, इसका आईयूपीएसी नेम बता सकते हो? ऐसे आ जाए, इसके आईयूपीएसी नेम करके आ जाए तो क्या होगा? देखो वन नंबरिंग कर दी, वन क्लोरो मेथेनोइल क्लोराइड, क्या होगा इसका IUPAC name? One chloro methanoyl chloride. ठीक है ना, चलते हैं नेक्स्ट।
S N one reaction, S N one reaction और S N two reaction. S N one reaction के बाद अभी आगे एस एन टू का भी क्वेश्चन आएगा ही आएगा। S N one reaction is directly proportional to stability of carbocation, ठीक है। तो S N one reaction directly proportional to stability of carbocation. B R हटाओ और वहां प्लस चार्ज बना दो, इसको ऐसे लिख लो C S three C sorry C six H five C H B R C S three, और ये क्या हो गया benzene C H two plus, और यहाँ बी बी आर हटाओगे, यहाँ क्या हो गया प्लस, इसमें C six H five C H plus C six H five, ठीक है। इसमें C six H five C C S three C six H five plus carbocation. अच्छी तरह से आप जान गए हो कौन सा कार्बोकैटायन अधिक स्टेबल है, रेजोनेंस जिसमें अधिक से अधिक हो और साथ में रेजोनेंस प्लस अल्फा हाइड्रोजन हो। इसमें एक बेंजीन रिंग है, इसमें एक बेंजीन रिंग है, इसमें देखो दो बेंजीन रिंग है, इसमें भी दो बेंजीन रिंग है, लेकिन यहाँ दो बेंजीन रिंग के साथ अल्फा हाइड्रोजन आ गया हाइपर। तो सबसे अधिक स्टेबल कौन है, फोर्थ वाला, तो इसका कार्बोकैटायन अधिक स्टेबल है, तो यही क्या हो जाएगा आंसर, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। Next question, I two N O H iodoform is form on T on warming I two N N O H with, ठीक है। आयोडोफॉर्म, आयोडोफॉर्म का क्वेश्चन आता है, ये ध्यान से सुन लो, कौन आयोडोफॉर्म टेस्ट देगा। पहली बात हम इसमें थोड़ी सी डिटेल बात करें कि इसमें तो आई टू एन ओ एच को साथ गर्म करने पर आयोडोफॉर्म बनता है, तो जो आयोडोफॉर्म टेस्ट देगा उसी में आयोडोफॉर्म बनेगा। तो आयोडोफॉर्म कौन देता है, देख लो इधर simple, C S three C O group हो या C S three C H O H group हो, ये ग्रुप होगा तो वो आयोडोफॉर्म टेस्ट देगा। आई टू एन ओ एच के साथ रिएक्शन करेगा, वो आयोडोफॉर्म दे देगा। बशर्ते ध्यान रखना C S three C O C L नहीं देगा, C S three C O N H two नहीं देगा, इसी type C S three C H O H C L भी नहीं देगा, C S three C O O C S three नहीं देगा। जनरली बीइंग PMT स्टूडेंट आप ध्यान रखना सी एस थ्री सी ओ और यहाँ पे लोन पेयर हो वो नहीं देंगे।
ठीक है ना, ध्यान से। हाँ, अगर यहाँ O C two H five होता तो हाइड्रोलिसिस के बाद दे सकता था। तो ये आयोडोफॉर्म टेस्ट देंगे। तो इसमें देखो C two H five O H, इसके बारे में देख लो, C two H five O H, इसको ऐसे लिख सकते हो C H three C H two O H, मतलब C H three C H O H और यहाँ क्या हो गया एच, ये ग्रुप आ गया ना, देख रहे हो। तो यही आयोडोफॉर्म टेस्ट देगा और इसी के साथ रिएक्शन पे क्या आएगा, सी एच आई थ्री। ठीक, तो आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट। ये नहीं देगा, देखो C H three O H नहीं ग्रुप है, बेंजीन है, तो सिक्स का आंसर क्या हो गया, फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, आयोडोफॉर्म को एजी डस्ट के साथ, PMT में भी आया क्वेश्चन है और इसका थोड़ा सा आगे बढ़ा के JEE मेन वो भी हम आज यहाँ बात कर लेंगे। C H I three, C H I three A G dust, तो सी एच आई आई और I, six A G I I I, सही है, H C triple bond C H, क्या बन गया, एसिटिलीन। बोलो इसमें कोई दिक्कत? अब एक्सटेंशन इसका क्या आया था देख बता, इसने कुछ नहीं, इसने ये कहा था C H three C C L three जी, इसमें तो आंसर हो गया एसिटिलीन हो गया ना। अब इसकी एजी डस्ट के साथ reaction, C H three C C L C L C L six A G C L C L C L, ठीक है ना, सी एच थ्री। बोलो कोई दिक्कत? C triple bond C C H three. तो ये तो बात किसकी है, JEE मेन की। ये अलग से आपको बताया कि अगर ये आ गया टू ब्यूटाइन, तो आप इसीलिए उसकी मैकेनिज्म को साथ रखते हुए काम करना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक रिएक्शन है उसको कंप्लीट करनी है अपने को, ठीक है। बी आर एम जी के साथ रिएक्शन करोगे क्या बनेगा, एम जी बी आर, कोई लफड़ा, कोई लफड़ा नहीं। C O two C double bond O double bond O, hmm माइनस और ये प्लस, प्लस और ये minus, C double bond O, O N G B R. बोलो बेटा, इतने में कोई दिक्कत नहीं है। अब क्या कह रहा है, हाइड्रोलिसिस, तो H plus O H minus C double bond O और यहाँ क्या हो गया, ओ एच। कौन सा आंसर आया, फर्स्ट। पूरे क्वेश्चन को सीक्वेंस वाइज लिया गया, कोई दिक्कत कर लोगे? नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका इसमें पूछ रखा है कौन एस एन टू रिएक्शन तेज देगा, कौन एस एन टू रिएक्शन तेज देगा। एस एन टू की theory, S N two steric hindrance के इनवर्स, जितना कम स्टेरिक हिंड्रेंस होगा एस एन टू रिएक्शन की रेट उतनी ही तेज होगी। ठीक है, यहां देखो आप टू डिग्री है, यहाँ वन डिग्री है, यहाँ थ्री डिग्री है और यहाँ क्या है, टू डिग्री है। तो S N two one degree, two degree और थ्री डिग्री, तो इसमें स्टेरिक हिंड्रेंस किसमें कम है, वन डिग्री में। ठीक है, चलें इस क्वेश्चन पे आते हैं काम। ठीक है, for a given alkyl group the densities of the halide following the order. Halide की डेंसिटी के बारे में बात कर रहा है, तो डेंसिटी बेटा जितना अधिक मॉलिक्यूलर वेट होगा डेंसिटी उतनी अधिक होगी। आपसे अगर सिंपल कहा जाए ना कि इथेन है, ब्यूटेन है, हेक्सेन है, किसकी डेंसिटी अधिक होगी, किसकी अधिक होगी, जिसका मॉलिक्यूलर वेट अधिक होगा, हेक्सेन की। इसमें किसका मॉलिक्यूलर वेट अधिक है, आई, तो आई बी आर सी एल। ठीक है ना। तो generally generally density is directly proportional to molecular weight. ठीक है, कोई दिक्कत? नेक्स्ट, ये भी आईआईटी में JEE मेन में आया क्वेश्चन है ये। यहाँ पे NaCN कर लीजिए आप, ठीक है ना। अब यहाँ पे है C H two C L I, ठीक है। अब यहाँ पे एक है जो अच्छा बच्चा जान गया तो उसको जाने कहेगा कि सर लिविंग ग्रुप जिसका अच्छा होता है वही जल्दी निकलता है। लेकिन ये जो आई लिविंग ग्रुप का जो ऑर्डर होता है, leaving group, leaving group I minus, B R minus, C L minus और एफ माइनस, ये किसका ऑर्डर होता है, लिविंग ग्रुप का।
लेकिन आई अच्छा लिविंग ग्रुप है, लेकिन वो किससे अटैच है, बेंजीन से अटैच है। और यहाँ जब उसको निकालोगे तो उसमें क्या हो जाएगा, पार्शियल डबल बॉन्ड करेक्टर, तो उसको रिप्लेस हम नहीं कर पाएंगे। तो रिप्लेस किसको करेंगे, आई अच्छा लिविंग ग्रुप होने के बावजूद भी आई को रिप्लेस नहीं करना है। NaCl निकला और यहाँ क्या हो गया, CH2CN। ठीक है, कौन सा आंसर है, फोर्थ। ठीक है ना। Next, fluorobenzene can be synthesized by laboratories. ठीक है, ठीक है ना। एनिलीन, एनिलीन है NaNO2 plus HCl, fluorobenzene. NCERT यहाँ पे कोई बात अपने अलग की नहीं कर रहे हैं, सब एनसीईआरटी की बात है। NaNO2 HCl आप उसमें चले जाओ, यहाँ तो इसे फ्लोरोबेंजीन बनाना है, लेकिन ये एनसीईआरटी में ये चीज कहाँ पे दे रखी है, एन कंटेनिंग में। तो यहाँ बन गया N2 plus Cl minus. अब क्या करना है, HBF4, ठीक है ना, और साथ में हीट कर देंगे तो N2Cl और BF3 निकल जाएगा। यहाँ क्या बनेगा, फ्लोरोबेंजीन। ठीक है ना। तो फ्रॉम किससे होगा, एनिलीन। हीट कर दिया हमने डायरेक्ट, नहीं तो पहले इससे करते HBF4 से, फिर क्या करते आगे हीट करते। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ एक कंपाउंड है जिसकी KCN के साथ रिएक्शन कर रहे हैं CH3CN और S2 निकल कर रहे हैं CH3CH2 NH2। ठीक है, तो CH3CH2 इसकी S2 निकल के साथ रिएक्शन करेंगे ना, तो CN है CH3 C triple bond N, इसके लिए हमें ऑप्शन में जाना पड़ेगा। अब इसकी S2 निकल की तो दो मोल दे ही रखा है, एकदम क्लियर कट क्वेश्चन है, तो CH3 CH2 और NH2 ये बन गया। लेकिन यहां से ये बनने के लिए अगर मान लो हम ऑप्शन फर्स्ट लेते हैं, ठीक है ना, ऑप्शन अगर फर्स्ट लेते हैं तो यहाँ अगर CH3 CH2 Cl लेंगे तो यहाँ क्या हो जाएगा CH3 CH2 CN, और करेंगे तो ये क्या बन जाएगा CH3 CH2 CH2 NH2, ये कारण बढ़ जाएगा ना, इसलिए ये फर्स्ट ऑप्शन नहीं होगा। सेकंड अगर लेते हैं, सेकंड लेते हैं CH3 Cl, तो ये क्या बन जाएगा CH3 CN, यही आंसर हो गया। ठीक है ना, तो ऑप्शन में चले जाइए, सेकंडों का काम है। नेक्स्ट, Which of the following can give iodoform test? Which of the following can give iodoform test? तो आयोडोफॉर्म टेस्ट हमने कहा था ये ग्रुप होगा या ये ग्रुप हो जाए, बता चुके इसकी थ्योरी। तो यहां देखो ये ग्रुप है C H three C O और इसमें ऐसे करोगे तो C H three C H O H H, ये ग्रुप भी आ गया। तो आंसर कौन सा हो जाएगा? फर्स्ट एंड सेकंड। ठीक है, नेक्स्ट S N two reaction का ऑर्डर बताना है। एस एन टू रिएक्शन हमने कह दिया है जितना कम स्टेरिक हिंड्रेंस होगा एस एन टू रिएक्शन की रेट उतनी ही तेज होगी। तो वन डिग्री टू डिग्री थ्री, लेकिन सुपर वन डिग्री सबसे अधिक, फिर वन डिग्री, फिर टू डिग्री, फिर थ्री डिग्री। कौन सा आंसर होगा? थर्ड। एस एन टू रिएक्शन की रेट स्टेरिक हिंड्रेंस के क्या होगी? इनवर्सली। ठीक है, next sixteen number question, when phenol react with C H three M G C L, कोई भी एसिडिक हाइड्रोजन कंपाउंड होगा Grignard Reagent के साथ रिएक्शन होगी तो वो H plus देगा। जैसे Phenol है, ये एसिडिक हाइड्रोजन वाला कंपाउंड है, यहाँ Phenol हो, Alcohol हो, एसिड हो, R S O three H हो, कोई भी हो तो ये H plus. और यहाँ क्या है? C H three M G C L, ठीक है ना, ये प्लस और ये माइनस, ये माइनस और ये प्लस, प्लस कहाँ जाएगा? माइनस के पास। क्या बन गया? सी एच फोर। कौन सा आंसर हुआ? First. Clear. Next, dichlorodiphenyl trichloroethane famous compound है, बता सकते हो क्या है? डीडीटी, ठीक है ना। और डीडीटी को कैसे बनाते हैं, यहां पे अगर जो देख लो, यही बता दे रहे। क्लोरोबेंजीन लिया, यहां क्लोरोबेंजीन दो मोल ले लिया, और इसकी रिएक्शन किससे करोगे?
क्लोरल से। इसकी रिएक्शन किससे करनी है? क्लोरल से। तो देखो क्या बना, ये है सी, हाँ कंसंट्रेट H two S O four की प्रेजेंस में। यही पूछ लिया डीडीटी कैसे बनेगा, हमें तो इसका स्ट्रक्चर बताना है, वो ऊपर दे रखा है, लेकिन यही पूछ लिया डीडीटी का, इसलिए हम कह रहे हैं कि आगे इर्द गिर्द की सारी बातें अपने करेंगे। तो जब chlorobenzene, when chlorobenzene react with chloral in presence of concentrate H two S O four then DDT is form. ठीक, तो यहाँ Cl Cl C H C Cl Cl Cl, ये स्ट्रक्चर आप देख लो किसमें है, फर्स्ट ऑप्शन में है, है ना, देख लो। इसी का नाम क्या है, डीडीटी, इंसेक्टिसाइड, ठीक है ना। अमेरिका ने इसे बैन किया था, ये सब चीजें आप ध्यान रखना। नेक्स्ट, शानदार क्वेश्चन, छोटा क्वेश्चन, आईआईटी में आया क्वेश्चन है, रिपीट होगा। उसी आईआईटी के उन्हीं क्वेश्चनों को शामिल किया गया है जिसके रिपीटिशन के चांस हैं, उल्टा सीधा क्वेश्चन को नहीं रखा गया है, ठीक है ना। ये बहुत फेमस क्वेश्चन है। किसमें C two H five C L की यील्ड अच्छी आएगी, ठीक है ना। तो इसके भी थोड़ी सी बात बताने से पहले, अगर जो सी एच फोर, हम दूसरा ले रहे हैं एग्जाम्पल, सी एच फोर और सी एल टू है, C H four plus C L two है, इसमें इसको हमने एक्सिस में ले लिया, इसमें इसको एक्सिस में ले लिया। याद आ रहा है, मीथेन क्लोरीन में अंधेरे में रिएक्शन नहीं करता है, याद करो बात क्लास की, याद आ रही है। फ्लोरीन बहुत ही एक्सप्लोसिव रिएक्शन करता है, मीथेन एल्केन क्लोरीन के साथ अंधेरे में रिएक्शन नहीं करता है क्योंकि उसको लाइट एनर्जी की आवश्यकता होती है, याद है ना। अब सी एच फोर जब एक्सिस में होगा क्या होगा, सी एच फोर, तो यहां बन जाएगा C H three C L, मतलब इसकी यील्ड अच्छी आएगी। और जब सी एल टू एक्सिस में होगा तो चार बार रिएक्शन होगी, एस सी एल निकलेगा चार बार, तो यहां क्या हो जाएगा सी सी एल फोर। बोलो भाई सही है। अब इसमें अपने क्वेश्चन में क्या कहा है कि C two H five C L की यील्ड कैसी, कब किसकी अच्छी होगी, जब C six S six axis में होगा। जब ये एक्सिस में होगा तब तो क्या बन जाएगा सी टू सी एल सिक्स, बता सकते हो, कृत्रिम कपूर, आर्टिफिशियल कैम्फर इसमें तो, लेकिन अपने क्या चाहिए, इसमें C two H five C L बनेगा, तो आंसर कौन सा होगा, फर्स्ट। बहुत से साफ सुथरे क्वेश्चन है, लेकिन सब एग्जाम ओरिएंटेड बात है, अच्छे क्वेश्चन है सब, कर लोगे। नेक्स्ट, C S three, simple सा क्वेश्चन देख लो पहले, आराम से पॉज कर, अपना मकसद है आप तक पहुंचे ये चीजें, आप इसको पहले एक बार खुद ट्राई करना है आपको। C S three whole thrice C M G C L plus और ये minus D plus O D minus, ठीक है ना। तो C S three whole thrice C D, answer क्या हो गया, फर्स्ट। बोलो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसकी भी बात कर लेते हैं। एल्कोहलिक केओएच का काम क्या होता है? HCl निकालना, HBr निकालना। NNH2 का काम क्या होता है? HCl निकालना, HBr निकालना, यही तो है। क्वेश्चन को आप ध्यान से पहले देख लीजिए एक बार, एक बार क्वेश्चन को ध्यान से देखिए। क्वेश्चन देख लिया, क्वेश्चन को ध्यान से देखो, ठीक है, देख लिया। एक बार अल्कोहलिक केओएच का प्रयोग कर दिया तो जनरली दोबारा अल्कोहलिक केओएच का यूज नहीं करते हैं। क्यों? क्योंकि उससे जब HBr निकालोगे तो सिंगल बॉन्ड था, जैसे मान लो यही है, अल्कोहलिक केओएच डाल दिया, हम्म, तो Br double bond CH2 हो गया। अब दोबारा अगर अल्कोहलिक केओएच, तो इसका हाइब्रिडेशन sp3, इसका क्या हो गया sp2, इससे स्ट्रॉन्ग एसिड है, इससे स्ट्रॉन्ग एसिड है तो इससे स्ट्रॉन्ग बेस की आवश्यकता पड़ेगी, बोलो सही है, ठीक। तो यहाँ पे NH2 use करोगे तो ये क्या बन जाएगा, H C triple bond C H। तो alcoholic KOH followed by NNH2, answer क्या हो जाएगा, सेकंड, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन को आप ध्यान से पहले देखो, यहाँ टर्सरी ब्यूटॉक्साइड कर दिया है, इसको पहले मिटा देते हैं, यहां कर दिया टर्सरी ब्यूटॉक्साइड कर दिया। अब देखो ये क्वेश्चन तो स्टीरियो में बनाया गया है, हाँ, लेकिन ये स्टीरियो में तब क्वेश्चन बहुत अच्छा होता जब इधर भी कोई ग्रुप होते तो, तो बेंजीन है जहां से कोई मैटर है नहीं, टर्सरी ब्यूटॉक्साइड बेस है, क्या करेगा, HBr निकालेगा, तो HBr इधर कोई Br यहां से, H इधर है, है ही नहीं, डबल बॉन्ड, यहां से H निकालोगे, निकालोगे तो यहां क्या आ जाएगा, डबल बॉन्ड, तो सिंपल सा matter C six H five C H double bond C H C six H five, better base है, HBr निकालेगा, कौन सा ऑप्शन है, फर्स्ट, बोलो भाई सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, S N one reaction, S N one reaction stability आप क्या देखना है, कार्बोकैटायन। यहां से निकाल दिया बी आर, क्या लगा दिया प्लस चार्ज, सी एल निकाल दिया प्लस चार्ज, यहाँ सी एल प्लस चार्ज, और इस चीज को हम ऐसे लिख दे रहे हैं, ठीक है, C S two plus C L निकालने के बाद, और यहाँ क्या आ गया ओ सी एस थ्री, पैरा लिखा ना, पैरा ओ सी एस थ्री। तो कौन सा कार्बोकैटायन अधिक स्टेबल होगा, ये वाला कार्बोकैटायन अधिक स्टेबल है, फिर टू डिग्री, फिर ये, तो सबसे अधिक हो जाएगा थर्ड, फिर फर्स्ट, फिर सेकेंड। कौन सा आंसर होगा, थर्ड फर्स्ट सेकेंड, फर्स्ट है। बोलो सही है, एकदम आराम से। एस एन वन का order, S N to, S इस हैलाइड के चैप्टर में S N one S N two, S N one directly proportional to stability of carbocation, S N two directly inversely proportional to steric hindrance. हाँ, अगर जो ज्यादा कोई थोड़ा टफ क्वेश्चन है तो आप याद करो आर सी ओ, याद है सी एल वाला case, R C O C S two C L याद है, फिर R O C S two C L, फिर बेंजिल, फिर one degree two degree three degree, super one degree नहीं, सुपर वन डिग्री और बेंजिल वाले का लगभग सेम होता है। याद आ रहा है? चलो आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत शानदार क्वेश्चन है। निम्नलिखित टर्सरी ब्यूटॉक्साइड के साथ अभिक्रिया करने पर ब्रोमीन जल के साथ ब्रोमीन के रंग को रंगहीन करने में असमर्थ होता है। कौन ब्रोमीन के कलर को डीकलराइज कौन करता है? एल्कीन, एल्काइन, बेंजीन भी नहीं करता है। अगर जो एच बी आर निकालने के बाद बेस है तो बेस अभी बता रहे हैं बेस है तो क्या निकालेगा? एच बी आर निकालेगा। एच बी आर निकालने के बाद अगर वहां डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड आ जाता है, क्या आ जाता है? डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड, तो वह इस कलर को डीकलराइज कर देगा, रंगहीन कर देगा। लेकिन यहां पे वैसी कोई सुविधा है नहीं। भाई अगर यहां से देखो इधर सुनो, ये टर्सी ब्यूटॉक्साइड डाल दिया, डाल दिया तो जैसे ये बी आर हटा, यहां क्या आ जाएगा? डबल बॉन्ड, एल्कीन हो गया, हो गया ना। यहां से बी आर निकाला, यहां क्या आ गया? डबल बॉन्ड, एल्कीन हो गया, तो ये डीकलराइज कर देगा। यहां बी आर एच बी आर, तो यहां एल्कीन हो गया, ये डीकलराइज कर देगा, ठीक है ना। यहां देखो, यहां से बी आर निकालोगे, ध्यान से देखना, यहां से जब आप बी आर निकालोगे तो एच जस्ट बगल से निकल पाएगा? बोलो भाई, बी आर आपने यहां से निकाल दिया, यहां से एच है ही नहीं तो निकल ही नहीं सकता, तो यही क्या हो जाएगा आंसर। मतलब यहां कोई एल्कीन एल्काइन बनने के चांसेस नहीं है, तो ये इसको डीकलराइज नहीं कर पाएगा, ठीक है। पेशेंस के साथ आराम से क्वेश्चन देखना है आपको, खुद करना है पहले, फिर देखो।
बिल्कुल सही क्वेश्चन। अगर ये ऑप्शन अपने हटा देते तो C H C L three, याद करो थ्योरी याद करना, C H C L three और सी एच एफ थ्री में कौन अधिक एसिडिक होता है? हम्म, याद है? C minus C L C L, बहुत फेमस क्वेश्चन, याद आ रहा है? क्लोरीन में खाली डी ऑर्बिटल है, इसमें जंप कर जाएगा, बैक बॉन्डिंग। तो C H C L three और सी एच एफ थ्री में कौन अधिक एसिडिक होगा? C H C L three. तो इनमें से अगर तीन है ऑप्शन है तो इनमें से कौन होता? C H C L three. लेकिन यहां पे बहुत स्ट्रॉन्ग माइनस आई आ गया, सी एन सी एन, और यहां थोड़ा वीक बैक बॉन्डिंग होती है। क्या होती है? Weak back bonding. तो कौन इसमें बहुत स्ट्रॉन्ग माइनस आई तीन आ गए, इसलिए स्ट्रॉन्ग एसिडिक कौन है? फोर्थ। ये अलग मुद्दा ध्यान रखना है क्योंकि ये भी खूब फेमस क्वेश्चन आए हुए हैं और ये एक बार JEE मेन में क्वेश्चन दे रखा है, इसलिए अपना मकसद था आप तक पहुंचाना कि आप ध्यान रखें C H C N whole thrice है तो आपको इसको ध्यान रखना है, ठीक है। नेक्स्ट एस एन वन, पहले तो इसको ऐसे कर दो, ये सी एल कर देना ऐसे, ठीक है। अब एस एन वन का order, S N one directly proportional to stability of carbocation, plus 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 और यहां प्लस। वैसे भी वहां स्टेरिक हिंड्रेंस अधिक है तो भी वही होता, तो सबसे अधिक हो जाएगा सी कार्बोकैटायन, प्लस एम है ना यहाँ पे, प्लस एम, सी के बाद फिर डी, फिर ए, फिर B, C D A B, ठीक है ना, हो गया। कौन सा आंसर है? C D A B third. बोलो बेटा, ठीक है, कोई लफड़ा इसमें? सही है ना, कर लोगे? वो भी होता तो भी ऐसे ही है, कोई दिक्कत नहीं। Next picric acid, picric acid का फॉर्मूला होता है वही एक दिन बताया था उसमें, पिक्रिक एसिड ऐसा एसिड जिसमें क्या नहीं है, C double O H group present नहीं है। One two three four five six, two four six trinitrophenol.
फिर यहाँ पे एक छो-, छोटी सी बात बता दें, Phenol NaHCO3 में सॉल्युबल नहीं होता है, लेकिन पिक्रिक एसिड NaHCO3 में सॉल्युबल होता है। सॉल्युबिलिटी का ऑर्डर एक बार IT में आया हुआ है, तो ये हो गया, ये तो हो गया picric acid, order of solubility with NaHCO3 ये था। फिर यहाँ OH लगा दिया, NO2 लगा दिया, NO2, जैसे जैसे माइनस एम लगाते गए बढ़ता गया, ये सॉल्युबिलिटी का ऑर्डर हो जाएगा NaHCO3 के साथ। ये भी क्वेश्चन आपको याद ही दिला देना है। और सबसे लास्ट में, क्योंकि ये तो सॉल्युबल नहीं होता, तो सबसे लास्ट में ये, तो ये हमने क्या बताया, NaHCO3 के साथ सॉल्युबिलिटी का order. Next question, pure NCERT, wood spirit, grain spirit. जब अपने बात करते थे किसकी, एनसीईआरटी में एक पेज कहते थे कि पढ़ लेना, जहां पे हम कहते थे कि डीनेचर्ड करने की Alcohol को उसमें क्या मिलाते हैं, या वुड स्पिरिट दे रखा था, दो पार्ट है, मेथेनॉल और एथेनॉल। तो मेथेनॉल वुड स्पिरिट, एथेनॉल क्या है, ग्रेन स्पिरिट। फिर अपने कहते थे कि बड़ी बड़ी कंपनियों में उसको डीनेचर कर देते हैं, Alcohol का विकृतीकरण करते हैं। कैसे, उसमें पिरिडीन प्लस CuSO4 मिला देते हैं। CuSO4 मिलाते हैं तो उसका कलर क्या हो जाता है, नीला। और पिरिडीन मिलाते हैं तो आदमी जिसको जब डीनेचर कर दिया है तो वहां अपने नाक तक ले नहीं जा पाता है, इतनी उसमें दुर्गंध होती है। ये भी एनसीईआरटी की लाइन है, एम्स में पूछा हुआ क्वेश्चन है। खैर, वुड स्पिरिट कौन सा होगा, मेथेनॉल। और ये यहीं पे लिख दे रहे हैं, ये कौन सा स्पिरिट है, G R A I N, grain, ठीक है। और एक रबिंग Alcohol, रबिंग Alcohol क्या होता है बेटा, रबिंग Alcohol आइसोप्रोपिल Alcohol, इसको क्या कहते हैं, रबिंग Alcohol. ये हो गया वुड स्पिरिट, ये हो गया ग्रेन स्पिरिट, ये हो गया रबिंग Alcohol. आइसोप्रोपिल Alcohol को क्या कहते हैं, rubbing alcohol. Next, carbinol. Carbinol क्या है, डिराइव्ड नेम ध्यान है, पेरेंट, Alcohol का पेरेंट कौन होता है, कार्बिनॉल। तो ये है कार्बिनॉल। अगर मान लो ऐसे लिखते C H three C H two O H, तो ये होता कार्बिनॉल। इसका क्या नाम लिख देते, मिथाइल कार्बिनॉल। तो आंसर तो हो गया कार्बिनॉल, लेकिन कार्बिनॉल के टर्म में एक बार PMT में क्वेश्चन पूछा है, इसलिए कार्बिनॉल अपना मकसद था कि आप तक पहुंचाना, ठीक है ना। एक कार्बन OH को क्या कहते हैं, कार्बिनॉल। तो मेथेनॉल, इसी को क्या कहते हैं, कार्बिनॉल। सही है, बोलो। नेक्स्ट, Ether है, बॉन्ड एंगल पूछा है, ये भी एनसीईआरटी से लिया गया है, वो एनसीईआरटी का ऑप्शन नहीं है इसमें, 111 होना चाहिए। ठीक है, लमसम आंसर दिया जाएगा इसमें।
जनरली जब इनऑर्गेनिक पढ़ते हो तो उसमें बताया जैसे जैसे लोन पेयर बढ़ता है तो बॉन्ड एंगल कम होता है। तो अगर जी इसका हाइब्रिडेशन की बात करें S P one P two P three S P three तो वन जीरो नाइन होना चाहिए, लेकिन यहाँ रिपल्सन की वजह से, किसके बीच में, इसके रिपल्सन की वजह से इसकी बॉन्ड एंगल क्या हो जाती है, बढ़ जाती है, ठीक है ना, कम नहीं होती, क्या होती है, बढ़ जाती है। ये एग्जैक्ट डाटा नहीं है, इसमें शायद एक सौ ग्यारह पॉइंट सेवन ऐसे कुछ होगा। हम्म, आप एनसीईआरटी एक बार कंसीडर करना, वन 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 एक सौ ग्यारह। इसमें आंसर तो कौन सा टिक करेंगे, ये थर्ड वाला, क्योंकि इसमें Best आंसर यही है। लेकिन एनसीईआरटी में वन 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 पॉइंट सेवन ऐसे डिग्री दे रखा हूँ, ठीक है ना, एक सौ ग्यारह तो कंफर्म है, ये ध्यान रखना, ठीक है। चलें आगे, थर्टी नंबर क्वेश्चन पे अपने आ गए। तो यहाँ पे ऐसे बैक से जाएंगे अपने, K two C R two seven है, जाहिर सी बात है इसका ऑक्सीडेशन हुआ होगा, तो ऑप्शन से जाएंगे। यहाँ बनाया है थ्री डिग्री Alcohol, तो कोई Alcohol है जिसमें कौन सा होगा, टू डिग्री के Grignard Reagent के साथ रिएक्शन करेंगे ना तो ही थ्री डिग्री होगा। टू डिग्री कीटोन वगैरह की रिएक्शन करेंगे तो ही होगा। तो यहाँ कोई बाई ऑक्सीडेशन हुआ है तो यहाँ होगा सी एस थ्री, पूरा रिएक्शन लिख देते हैं, C S three C H O H C S three, K two C R two seven, K two C R two seven, तो ये बन गया C S three C O C S three. अब इसकी रिएक्शन किसके साथ, C S three M G I plus और ये माइनस, माइनस और ये plus, C S three C C S three C S three O M G I, hydrolysis करोगे H plus O H minus, तो C S three C C S three C S three और यहाँ क्या हो गया ओ एच हो गया। तो आंसर कौन सा हो गया, फर्स्ट, ठीक है। नेक्स्ट, एस्टर की रिएक्शन ग्रिग्नार्ड, यहाँ फिक्स कर दिया दो मोल, एक्सिस में होता है, देख लो इधर C six H five C O O C S three, ठीक है, C two H five M G B R, C two H five C two H five M G B R, तो देखो इधर ये माइनस और यहाँ प्लस, सही है, तो ये हो गया C six H five C O M G B R, ये क्या हो गया ओ सी एच थ्री, और यहाँ क्या लग गया सी टू एच फाइव, ठीक है ना। माइनस प्लस इसने इसको दिया और ये बाहर इसके साथ लेके, तो ये क्या हो गया C six H five C double bond O C two H five. फिर दोबारा reaction C two H five M G B R, तो ये हो गया माइनस और ये plus C six H five, ester था, C two H five M G B R के साथ रिएक्शन हुई, माइनस प्लस इसको घुमा दिया, यहाँ क्या आ गया माइनस और यहाँ प्लस, फिर ये हो गया इसने इलेक्ट्रॉन दिया, ये बाहर C S three O M G B R बाहर आ गया, C C H five C O C two H five, फिर ये प्लस और ये माइनस, माइनस हो गया ना, तो यहाँ पे O M G B R और ये क्या हो गया सी टू एच फाइव और यहाँ C two H five H plus डाला, तो ये हो गया C six H five C O H C two H five C two H five. कौन सा आंसर होगा? और एक बात और ध्यान रखो, इसका ट्रिक बता दें, ये तो जो है वो तो फिक्स रहेगा, ये अगर एक्सिस में दे रखा है टू मोल है, तो ये जितना मान लो यहाँ सी एस थ्री है तो यहाँ पे दो सी एस थ्री आता है, यहाँ क्या हो जाता है ओ एच। मान लो यहाँ पे C three S seven M G B R है तो यहाँ C S C three S seven C three S seven ये आता और क्या हो जाता है ओ एच। मान लो यहाँ पे सी सी एच फाइव ही होता है, सपोज करो यहाँ पे क्या होता है सी सिक्स एच फाइव, तो जब सी सिक्स एच फाइव होता तो यहाँ पे ले आते तो यहाँ सी सी एच फाइव, फिर यहाँ पे क्या आता है सी सिक्स एच फाइव, यहाँ क्या आता है सी सिक्स एच फाइव, ठीक है ना। तो यहाँ पे इसमें आंसर क्या होगा सी सिक्स एच फाइव, क्या रहा है थर्ड वाला। ये ट्रिक समझ गए ना। यहाँ पे मान ले C S three M G B R है, सपोज करो बेटा सी सी एस थ्री, तो यहाँ पे तो ओ एच हो जाता है, यहाँ क्या लग जाता है C S three C S three, यहाँ पे होता है C three S seven M G B R, तो ये तो ऐसे फिक्स रहता है, यहाँ ओ एच कर दिया, यहाँ क्या होता है C three S seven C three S seven, ठीक है। अरे बोलो बेटा सही है। जैसे मान लो सपोज करो यही रिएक्शन ऐसी होती C six H five C O, ये तो आंसर हो गया ना अपना थर्ड, और यहाँ ओ सी एस थ्री, और हम कर देते ऐसे M G B R two mole लिख देते हैं यहाँ पे और हाइड्रोलिसिस लिख देते, तो हम डायरेक्ट आंसर लिखते तो क्या लिखते C six H five C O H और यहाँ पे बोलो याद आ रहा है, सही है ना। नेक्स्ट, Ethyl bromide reaction with dry Ag2O aqueous, हाँ यहां दोनों बातें कर लेंगे अपने। Ethyl bromide C two H five B R किसके साथ? ड्राई Ag2O। तो देखो C two H five B R A G O A G B R C two H five, क्या बन गया? C two H five O C two H five, diethyl ether, ठीक है ना। लेकिन यहीं पे ड्राई ना होगा, ध्यान सुन लो, यहीं ड्राई ना हो तो ये क्या बन जाएगा? एथेनॉल, Alcohol, ठीक है। नेक्स्ट बात समझ गए ना। ल्यूकास टेस्ट is used, याद है? One degree, two degree, three degree, ठीक है ना। एक दो से तीन सेकंड लगते हैं, एक को पांच से दस मिनट और एक देता ही नहीं, ठीक है ना। तो Alcohol का ही टेस्ट है, याद आ रहा है? Lucas test, Victor Meyer test, बोलो, ठीक है, कर लोगे ना। ल्यूकास टेस्ट किसके लिए है? Alcohol के लिए। अगली बात, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं इसको, कर लोगे ना ये। वन डिग्री ल्यूकास टेस्ट क्या करता है? Lucas test distinguish one degree, two degree, three degree alcohol. Sodium के साथ रिएक्शन नहीं करता। देखो सोडियम के साथ कौन कौन रिएक्शन कर लेते हैं? R S O three H कर लेता है, आर सी ओ एच कर लेता है, Phenol कर लेता है, ठीक है ना, Alcohol कर लेता है, R C triple bond C H, N A के साथ क्या बनाएगा? सॉल्ट। Ether रिएक्शन नहीं करता, आंसर कौन सा होगा? Ether. तो ये सब रिएक्शन करते हैं, याद करोगे उसमें खूब बड़े बड़े चार ग्रुप लगाते थे, मोल देते थे two N N S two, two N A, कौन रिएक्शन करेगा कौन नहीं, उसमें अगर कंबाइन कर दिया, याद आ रही है ये वाली बात? ये तो देख लिया Ether, याद करो ये वाली बात करते थे अपने, यहाँ ऐसे सी ओ एच, Two N N H two लिख देते थे। तो जो चारों में जो स्ट्रॉन्ग एसिड याद है शादी कराई जाती थी उसमें किसी एक खड़ा करके, तो टू एन एच टू तो एक ये कर लेगा, एक ये कर लेगा। अगर ये थ्री एन एच टू दे रखा तो इससे भी कर लेता, फोर एन एच टू है तो इससे कर ले, केवल वन देते तो सिर्फ इससे करता। उसके इर्द गिर्द बातें देखते रहो, समझ गए। यहाँ टू है तो कौन कौन करेगा, ये ये। अगर सिंपल वन होता है, यहाँ पे वन होता तो सिर्फ कौन करता, ये। थ्री होता तो एक दो तीन करता, फोर होता तो चारों कर लेते। चले आगे, next, electrophilic substitution reaction. Electrophilic substitution, electrophilic substitution reaction reaction is directly proportional to activating group. Electrophilic substitution reaction is directly proportional to activating group. Activating group जितना अच्छा होगा रिएक्शन की रेट उतनी ही तेज। एक्टिवेटिंग ग्रुप का ऑर्डर फिर N O minus, N H two, O H, O C S three, N H, C O C S three, O C O C S three, याद आ रहा है, सी एस थ्री, फिर सी टू एच फाइव, फिर आगे टर्सरी, ठीक है ना। तो एक्टिवेटिंग ग्रुप के क्या होगा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। नेक्स्ट, तो इसमें आंसर कौन सा है, थर्ड, ठीक है ना। थर्टी फाइव में आंसर कौन सा है, थर्ड। नेक्स्ट बात करते हैं थर्टी सिक्स, स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड, ये क्या है, Alcohol, ये क्या है, Alcohol, ये क्या है, Alcohol, ये क्या है, Phenol. तो एसीटी का ऑर्डर Phenol, फिर वन डिग्री, फिर टू डिग्री और फिर थ्री डिग्री, ठीक। तो phenol one degree, two degree, three degree, तो इसमें सिंपल सा है Phenol है। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं थर्टी सेवन, ठीक है ना। एच आई के साथ रिएक्शन है Ether की। तो एक बात देखो याद करो, अरे कहा Ether की रिएक्शन होती तो बड़े वाले का Alcohol, छोटे वाले का आयोडाइड, बशर्ते ओ के साथ क्या ना जुड़ा हो। अगर टर्सरी बेंजीन जुड़ा होगा तो उसका स्टेबल कार्बोकैटायन बनेगा, तो वहां क्या अटैक कर दोगे, आई। तो बड़े वाले का Alcohol, इसका तो आयोडाइड बन गया, इसका Alcohol लेकिन यहाँ सी एच थ्री कर दिया, ये हो गया। इसका तो बना दो Alcohol, लेकिन अगर यही टर्सरी या बेंजिल है तब वहां कार्बोकैटायन स्टेबल होगा। ये तो रिएक्शन कौन सी है, एस एन टू। अगर यही टर्सरी या बेंजिल होगा तो रिएक्शन कौन सी हो जाएगी, एस एन वन, मतलब उसके साथ आई माइनस अटैक करेगा। बेटा बात समझ रहे हो? नॉर्मल अगर कोई ऐसे मान लो दे रखा है, देख लो इधर, ये है ओ सी एच थ्री है और इसकी एच आई के साथ करते हो तो इसका तो Alcohol बना दो और इसका क्या बना दो, आयोडाइड बना दिया। लेकिन यहीं पे अगर जो ये बेंजिल हो या टर्सरी हो, मान लो ये हो गया ना, यही मान लो ऐसे हो benzyl C H two O C H three, तो इसका कार्बोकैटायन अच्छा स्टेबल बनेगा, तो इससे क्या जुड़ेगा, आई माइनस, तब इसका Alcohol नहीं बनेगा। ठीक है, तो इस पे पहले आते हैं क्वेश्चन पे। बड़े वाले एक Alcohol, छोटे वाले एक आयोडाइड, कौन सा है, ये ये आ गया। ठीक है, कौन सी रिएक्शन होगी, एस एन टू। ये भी पूछ ले कौन सी रिएक्शन है, क्योंकि इसकी मैकेनिज्म करी है एनसीईआरटी में, इसलिए इसकी पूछ सकता है इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन, Phenol, क्वेश्चन देख लिया सबने। जिंक डस्ट के साथ रिएक्शन हुई, क्या बन जाएगा, benzene, C S three C L A L C L three, benzene के ऊपर क्या आ गया, C S three K M N O four, क्या हो गया, बेंजोइक एसिड। कौन सा आंसर हो गया, थर्ड। बेंजीन के ऊपर कोई भी एल्किल ग्रुप हो, के एम एन ओ फोर के साथ रिएक्शन करोगे तो क्या बनेगा, बेंजोइक एसिड। नेक्स्ट, ये भी एग्जाम में आया क्वेश्चन है। तो इसमें देखो कौन सा अधिक स्ट्रॉन्ग एसिडिक है, ये तो क्या है, Alcohol. ऐसे देखो इधर, ये क्या है, Phenol, ये क्या है, Alcohol, ये क्या है, Alcohol. तो सिंपल सी बात बता दी कि Phenol Alcohol में कौन अधिक एसिडिक होगा, Phenol, रेजोनेंस है उसमें, सबसे अधिक एसिडिक कौन होगा। और Alcohol में देखना है तो जैसे जैसे प्लस आई इफेक्ट बढ़ता जाएगा एसिडिटी क्या हो जाएगी, कम होती जाएगी। Next, which of the following give iodine solution NaOH, मतलब आयोडोफॉर्म रिएक्शन कौन देता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए तीन चार बार आ गया ये। यही ग्रुप होना चाहिए भाई, C S three C double bond O C S three C H O H, ये ग्रुप होगा, ठीक है ना। तो ये देगा, ध्यान अभी लिख रहे थे C S three C H O H और ये एच, ये देगा, ये देगा, ये देगा, ये नहीं देगा। तो आंसर क्या हो गया, वन टू थ्री, कौन सा आंसर हुआ, थर्ड। सही है बेटा।
यहाँ पे C six H five C U C L, C C H five कर दे रहे हैं, हम्म, C H three C U C six H five, तभी बेंजोइलेशन होगी, ठीक है ना। तो जब Phenol की रिएक्शन या Alcohol की रिएक्शन, किसी की, इसकी कोई मुद्दा नहीं है, Alcohol या Phenol की reaction, C six H five C O C L, हमने क्लियर कट लिख दिया भाई, ठीक है ना। ये इस पर अटैक होगा, सी एल बाहर निकल जाएगा, तो सीधे यहाँ से एच सी एल, तो ये बन जाएगा C six H five O C O C six H five. इसी रिएक्शन को कहते हैं सॉटन बाउमन रिएक्शन, या इसको कहते हैं बेंजोइलेशन। एनसीईआरटी में इसको बेंजोइलेशन, लेकिन PMT में एक बार सॉटन बाउमन रिएक्शन आ गई है। तो Alcohol, यहाँ ध्यान से सुन लो, Alcohol हो, Phenol हो, इसलिए हमने यहाँ सही कर दिया है, C L C O C C H five, C C H five C O C L होगा। Alcohol हो, Phenol हो, एमीन हो, एनिलीन हो, बेंजोइल क्लोराइड के साथ रिएक्शन होगी, उसी को कहेंगे S B R, Schotten Baumann reaction, S B R, यहां बेंजोइल क्लोराइड होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Phenol और बेंजोइक एसिड is distinguish. अभी एक बात कर रहे थे जिसमें हमने कहा था N H C O three के साथ सॉल्युबिलिटी, याद आ रही है? N H C O three के साथ कैसे सॉल्युबल होगा, कैसे नहीं होगा। तो phenol, phenol does not react with NaHCO3 और बेंजोइक एसिड कर लेगा, तो आंसर कौन सा होगा? सेकंड। NaOH दोनों के साथ करता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और Phenol पे जैसे जैसे माइनस एम लगाते जाएंगे रिएक्शन हो जाएगी, लेकिन जनरली Phenol NaHCO3 के साथ रिएक्शन नहीं करता है। ठीक है बेटा, खुश रहो यार, समझ गए, इंजॉय आराम से, लॉकडाउन वॉकडाउन कुछ नहीं, आराम से एक एक क्वेश्चन चीजें हाथ से निकालते रहो। आज है 75 क्वेश्चन, देखा क्वेश्चन आगे देखा, आंसर किया, फिर देखा आगे आंसर, ठीक है। नेक्स्ट हो गया भाई 43, के एच एस ओ फोर के साथ ग्लिसरॉल। के एच एस ओ फोर क्या करता है? वाटर निकालता है। क्या करता है? वाटर निकालता है। तो C H two double bond C O H C H two O H, फिर H two O, C H two double bond C double bond C H O H, tautomerize हो गया, C H two double bond C H C H double bond O. Acrylaldehyde कहीं है, ये आ गया। ये शानदार क्वेश्चन। ग्लिसरॉल की के एच एस ओ फोर के साथ रिएक्शन होगी तो क्या बनेगा? एक्रेल्डिहाइड। कोई लफड़ा? नेक्स्ट, सिंपल सा क्वेश्चन है। आइसोप्रोपिल Alcohol, आइसोप्रोपिल Alcohol को याद दिला रहे हैं। आइसोप्रोपिल Alcohol बेटा बोलो, आइसोप्रोपिल Alcohol को क्या कहते हैं? बोलो, रबिंग Alcohol. क्वेश्चन है बहुत टफ हो जाएगा क्योंकि रबिंग Alcohol किसी को पता नहीं। इसी क्वेश्चन हम चेंज कर देते, oxidation of rubbing rubbing alcohol, हो जाता मामला खराब, क्योंकि रबिंग Alcohol क्या होता है यही नहीं। तो यहां लिख दिया C H O H C H three, इसी को क्या कहते हैं? रबिंग Alcohol. और इसकी K N O four, K two C R two seven, P C C, P D C, किसी के साथ ऑक्सीडेशन करोगे क्या बनेगा? एसीटोन। अच्छा एक बात बताओ, एसीटोन कॉमन नेम है कि हिस्टोरिकल कॉमन नेम है? हिस्टोरिकल कॉमन नेम, एनसीईआरटी में इसको फोकस किया हुआ है, समझ गए? कॉमन नेम तो क्या होता है इसका? डाईमेथिल कीटोन, और एसीटोन क्या है? Historical common name. Next, ठीक है, Phenol को जिंक के साथ, सिंपल सा क्वेश्चन है, Phenol है लेकिन PMT में ऐसे आएंगे यार, जल्दीबाजी में गलत नहीं करना। Phenol जिंक डस्ट के साथ रिएक्शन करके क्या बना दिया? बेंजीन। ठीक है, नेक्स्ट, हम्म, देखो अब यहां एक शानदार चीज आ गई। क्वेश्चन में यहां पे कुछ था नहीं, हमने इसको थोड़ा सा चेंज कर दिया। एच टू ओ निकालो और जो स्टेबल बन जाए उसी का डिहाइड्रेशन तेज होगा। तो यहां किया तो इसको जब एच टू ओ निकालोगे यहां से एच, तो ये बन जाएगा यूं बेंजीन, ये आ गया। और यहां देखो, यहां से एच टू ओ निकाल ही नहीं सकते, यहां से एच टू ओ निकाल ही नहीं सकते, इसलिए डिहाइड्रेशन इसका सबसे कम होगा। तो सबसे अधिक होगा थर्ड, सेकेंड, फर्स्ट। आंसर क्या हो जाएगा? सेकेंड। 46 का क्या हो गया? सेकेंड। नेक्स्ट, निम्न में कौन NaOH के साथ रिएक्शन नहीं करेगा? भाई साहब Alcohol NaOH के साथ रिएक्शन नहीं करता है। NaOH के साथ कौन रिएक्शन करता है? Phenol. ये तो Phenol से अधिक एसिडिक है, ये रिएक्शन नहीं करेगा। एमाइड, ये स्ट्रॉन्ग एसिड, अभी इसकी बात करी थी C H C N whole thrice, तो लेस एसिडिक है Alcohol, इसलिए NaOH के साथ रिएक्शन नहीं करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, PCl5 उस यौगिक के साथ जिसमें होता है जनरली OH ग्रुप, इसके ऑप्शन के हिसाब से PCl5 जैसे ROH है, PCl5 के साथ रिएक्शन RCl। जब आप लोग क्लास वगैरह लेते होगे तो उस समय अपने इसकी S N one, S N sorry high temperature low temperature पर रिएक्शन करते थे कि एक बार एस एन वन रिएक्शन होगी, एक बार एस एन आई होगी, एक बार एस एन टू होगी, याद आ रहा ना, बैक साइड से रिएक्शन करेगी। उन सब चीज़ों को करने की अब आवश्यकता नहीं, ठीक है ना। नेक्स्ट सिंपल इसमें मामला है, ठीक है ना। अब कौन से आगे रिएक्शन, तो बात करते हैं 49। कह रहा है इसमें क्या कह रहा है, phenol is more acidic than, phenol is more acidic, phenol is more acidic, इनमें से Phenol किसका अधिक एसिडिक है? तो इसमें देख लो कौन Phenol से कम एसिडिक है, यही तो है। तो ये Phenol है, यहाँ क्या लग गया प्लस एम, और सिंपल ये Phenol है प्लस एम एस, ये तो सिंपल Phenol है और यहाँ प्लस एम लग गया तो ये एसिडिटी को क्या करेगा, कम करेगा। यहाँ क्या लग गया माइनस एम, तो ये एसिडिटी को बढ़ाएगा, ये क्या करेगा, एसिडिटी को बढ़ाएगा। ये सिंपल एल्काइन, तो आंसर क्या हो जाएगा वन एंड थ्री। एल्काइन तो Alcohol, Alcohol, Alcohol एसिटीन से अधिक एसिडिक होता है, ठीक है। नेक्स्ट, विक्टर में test R B W, one degree, two degree, three degree, W या इसको कलरलेस भी बोलते हैं, आर बी डब्ल्यू टेस्ट, हाँ तो रेड ब्लू, ठीक है। कौन सा क्वेश्चन फिफ्टी हो गया, सही है। नेक्स्ट एनिसॉल, एनिसॉल क्या होता है बेटा, O C S three, C S three whole thrice C C L A L C L three, O C S three C C S three C S three C S three, ठीक है ना, C L two F E C L three. कौन अच्छा एक्टिवेटिंग है ये, तो इसके पैरा अपना जाके कहाँ जाएगा, ऑर्थो पे, तो ओ सी एस थ्री, यहाँ क्या हो जाएगा C L C C S three C S three और सी एस थ्री, ठीक है। कौन सा आंसर हो जाएगा? और उसका आगे एच बी आर भी दे रखा है, शानदार, एच बी आर, तो इसका क्या बन जाएगा ओ एच, यहाँ से तो ये हो जाएगा O H C L C C S three C S three, सही है ना, और यहाँ सी एस थ्री। बोलो भाई, ठीक है, देख लो ध्यान से, यहाँ तक आ गए। अब इसमें एच बी आर के साथ तो इसका ओ एच बन जाएगा और ये सब चीज़ें नीचे सेम ही रहेंगी। तो कौन सा आंसर है ऐसा? हम्म, फोर्थ आंसर है, ठीक है। इसमें कोई दिक्कत कर लोगे ना? नेक्स्ट, हम्म, युग्मन अपक्रिया याद आ रही है? ओ एच, ओ एच यहाँ एच है plus C L N two, यहाँ से एच सी एल निकाल दिया, तो ये क्या हो गया O H N double bond N, और यहाँ क्या हो गया बेंजीन। तो सिंपल सी कौन सी रिएक्शन है? कपलिंग रिएक्शन। ये बेसिक मीडियम में होती है, वो भी नॉर्मल, समझ गए ना, आठ से दस लिखा होगा उस पर, और यहाँ पे एन एच टू होता तो चार से पांच पी एच, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो आंसर फर्स्ट हो गया। एथिलीन ग्लाइकोल पी आई थ्री के साथ रिएक्शन, देखो इधर बेटा शानदार क्वेश्चन ये भी है, C H two double bond C H two P I three C H two I C H two I, यहां से क्या निकल गया आई टू, आई का साइज क्या है बड़ा है, तो ये निकल गया, तो यहाँ क्या बन जाएगा C H two double bond C H two, ये क्या बन गया इथीन। फिफ्टी थ्री, नेक्स्ट चलते हैं fifty four number question, S C N. देखो गाटरमान नाम से रिएक्शन है, एक गाटरमान कोच रिएक्शन है, बेंजीन याद है, Gattermann Koch, benzene CO plus H C L A L C L three C H O, ठीक है ना, और एक एजो बेंजीन की C U C L C U S C L वाली रिएक्शन एन कंटेनिंग में, ठीक है, और एक ये गाटरमान एल्डिहाइड पैराप एल्डिहाइड, तो इसका क्या होगा H C L plus H C N, ये हो गया C L C H double bond N H, और इसी की रिएक्शन किसके साथ, Phenol के साथ करा दी गई ना, तो ओ एच, यहाँ क्या हो गया C H double bond N H, hydrolysis कर दी H plus O H minus, तो ये हो गया O H C H O H O H, और यहाँ से क्या निकाल दिया एच टू ओ, तो ये हो गया ओ एच और यहाँ सी एच ओ। यहाँ जो आपने बनाया ना इंटरमीडिएट, ये इस पे C H plus double bond N H, ठीक है ना, इसको कहते हैं एल डी मीन, जो इस पे अटैक करेगा, एल डी मीन इंटरमीडिएट, ठीक है ना। तो ये कौन सी रिएक्शन है, गाटरमान रिएक्शन, ठीक है, देख लो। और ये भी, ये कौन सी रिएक्शन है, गाटरमान कोच रिएक्शन है। कौन सी रिएक्शन है, Gattermann Koch. C H double bond N H है, हाइड्रोलिसिस की, तो ये माइनस और ये प्लस, ये माइनस और ये प्लस, ओ एच ओ एच चला गया, एच टू ओ निकल गया, सिंपल सी बात, ठीक है ना। यहाँ पे ऑर्थो पे किया तो यहाँ पे ऑर्थो पे लिख दिया तो भी कोई दिक्कत नहीं, ऑर्थो पे कर दो या पैरा पे। अगर यही चीज ऑर्थो पे अटैक कर रहे थे तो यहाँ चला आता। अरे बात समझ रहे हो, यहाँ भी ले जा सकते हो और पैरा भी ले जा सकते हो। मेजर प्रोडक्ट पैरा वाला होगा, यहाँ पे क्या होता है पैरा वाला भी बन सकता है। ये हमने ऑर्थो पे लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है ना, पैरा पे लिख दिया, ऑर्थो पे भी काम कर सकते हो। यही चीज सीधे बता दें क्या, देखो यही हम ऐसे कर लेते, देखो यही है, यहां ले गए तो ये हो गया C H double bond N H, तो यहाँ पे क्या हो गया C H O H O H, यहाँ से क्या निकाल गया H two O O H और यहाँ सी एच ओ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Phenol है plus C H two double bond O minus और ये प्लस, तो इसी के ऑर्थो पैरा पे हम एक कोई कर दे रहे हैं O H C H two O minus plus O H C H two O minus. अब यही H plus डाल दो तो ओ एच हो जाएगा, यहाँ H plus डाल दो ओ एच। इसको कहते हैं लीडर मनासे रिएक्शन। देख रहे हो नाम है, याद होना चाहिए, नाम से रिएक्शन होगी ये, ठीक है। नेक्स्ट, Phenol की जिंक डस्ट के साथ रिएक्शन कर दी, Phenol जिंक के डस्ट के साथ रिएक्शन करी, क्या बन गया? बेंजीन बन गया। अब कह रहा है बेंजीन का एसिलीकरण C S three C O C L A L C L three, तो ये हो जाएगा सी ओ सी एस थ्री। ये कौन सी रिएक्शन होगी? फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन, सही है। ये कौन सी रिएक्शन होगी? Friedel Craft. Next कर लो इसको सीधे ऐसे, P plus I to, ये बन गया C S three C S two I M G C S three C S two M G I H C double bond O H minus और ये प्लस, तो C S three C S two C S two O M G I, hydrolysis कर दिया, H plus O H minus, तो माइनस और ये plus C S three C S two C S two O H, ठीक है, क्या बना? एन प्रोपाइल Alcohol, ठीक है। Next question, concentrate H two S O four, पहले इसको लिख लो, C six H five C H two C H O H C H C S three C S three. अब क्या होगा? एच टू ओ निकलेगा। क्या निकलेगा? H two O. तो एच टू ओ निकलने पर देखो दो प्रोडक्ट दिख रहे होंगे आपको, सेकंड और फोर्थ, एक ट्रांस बना है और एक सिस बना है। डबल बॉन्ड आया, ट्रांस बना और सिस बना। कौन अधिक ट्रांस और सिस में कौन अधिक स्टेबल होता है? Trans is more stable than cis. तो H2 निकल गया, कौन सा हो जाएगा? ट्रांस वाला। यहां से H निकालना, इधर से नहीं निकाल देना, ठीक है ना। तो trans is more stable than cis, ठीक है ना, क्योंकि H plus ले जाओगे OH2, ये रीअरेंजमेंट करेगा। मैकेनिज्म लिख दे क्या? अरे बोलो, H plus ले जाओगे यहाँ पे, ये रीअरेंजमेंट यहाँ, फिर माइनस H plus करोगे। बोलो भाई, सही है? अरे समझ रहे हो ना, जैसे सी सी एच फाइव है, C H two C H O H है, C H C H three C H three, हम्म, तो ये ओ एच टू प्लस ये निकाला, तो ये हो गया आपका C six H five C H two C H plus C H C H three, अब ये इधर जाएगा तो इधर रेजोनेंस में आ जाएगा, तो C six H five C H plus C H two C H C H three. अब माइनस एच प्लस करोगे तो यहाँ क्या आ जाएगा, ये हटा, यहाँ क्या आ गया डबल बॉन्ड, और यही कौन सा हो जाएगा, ट्रांस वाला। ट्रांस वाला ऑप्शन कौन सा है, सेकेंड। ठीक है, नेक्स्ट इसको ऐसे लिख लो, C H three C double bond O C H three H O C H two C H two O H. यहाँ एक बात बताएंगे फिर, कौन सा आंसर है, सेकेंड। यहाँ एक ध्यान से बात सुन लो, सेकेंड आंसर हो गया ना। यहाँ एक ध्यान से एक बात सुनो, बहुत छोटी सी बात है लेकिन इंपॉर्टेंट है, ये PMT में आया क्वेश्चन। अगर जो एसी, ये C H two O H है और एक C H two O H ये है, ये एसीटोन के साथ रिएक्शन करेगा जो प्रोडक्ट बनाया, और ये एसीटोन के साथ रिएक्शन नहीं करेगा, इसलिए इसको इसको डिस्टिंग्विश करने के लिए इसमें क्या मिलाते हैं, acetone. Next question, FeCl3, phenol FeCl3 के साथ रिएक्शन करके FeOPH6 violet colour देता है, ठीक है ना। तो ठीक है ना, Fe+3 की ओर ऑक्सीडाइज होगा, ये आंसर हो गया। Phenol किसी को डिस्टिंग्विश करना हो तो ये कलर कौन सा हो गया, वायलेट कलर, सही है। बोलो, Phenol FeCl3 के साथ रिएक्शन करके क्या करेगा, violet colour. Phenol benzoic acid को डिस्टिंग्विश करना है तो क्या मिला दोगे, FeCl3। ये भी इंपॉर्टेंट चीज है। कंसंट्रेट HNO3, तो NO2 यहां जाएगा और CH3 इसके पैरा पे और इसके पैरा पे, तो आंसर कौन सा है, फर्स्ट। बोलो, ठीक है। नेक्स्ट 62 यही कर लेते हैं। यहाँ क्या कर दिया, PBr3, simple यहाँ पे PBr3 किया तो यहाँ क्या आ गया, Br। Alcoholic KOH, सही है, कौन सा आंसर हो गया? फर्स्ट। नेक्स्ट, कौन सा आयोडोफॉर्म देगा? देख रहे हो ना, इस वाले में देखो C S three C S two, पहला ऑप्शन ही देख लो, C H O H C S three, ये पूरा ग्रुप क्या देगा? आयोडोफॉर्म टेस्ट। सही है। नेक्स्ट, हम्म, ये हो गया C S three C H B R C H three, सही है, ए बना। फिर इसकी एम जी के साथ reaction, C S three C H C S three M G B R, फिर इसकी इसके माइनस और ये प्लस, प्लस और ये माइनस, तो ये बन गया C S three C H C S three C S two C S two O M G B R, फिर इसकी hydrolysis C S three C H C S three C S two C S two O H minus और प्लस, क्या बन गया आंसर? ये थर्ड। 64 का क्या हुआ? थर्ड। ठीक, नेक्स्ट, Phenol किसके साथ रिएक्शन कर रही है? C H C L three N A O H. कौन सी रिएक्शन है ये पता है? Reimer Tiemann reaction, R E I, Reimer Tiemann reaction. इसमें इलेक्ट्रोफाइल क्या होता है? डाइक्लोरोकार्बीन। तो कौन क्या आएगा? C H O. Reimer Tiemann reaction electrophilic substitution reaction है और इसमें जो इलेक्ट्रोफाइल अटैक करता है वो डाइक्लोरोकार्बीन। इसमें ऑर्थो ग्रुप पे क्या इंसर्ट होगा? C H O. हाँ, एन ए एच की जगह पे अगर के ओ एच है तो पैरा की पॉसिबिलिटी क्या होगी? बढ़ जाती है थोड़ी। ठीक है, कर लिया Reimer Tiemann reaction. Next O H N A M E, हाँ एन ए निकाल दिया। ये कौन सी रिएक्शन होगी? विलियमसन सिंथेसिस, यही तो है। R X plus R O N A R O R, कौन सी रिएक्शन होती है? विलियमसन Ether सिंथेसिस, याद आ रहा है? और विलियमसन कंटिन्यूअस रिएक्शन, विलियमसन सतत अभिक्रिया कौन सी है? Alcohol से Ether बनाना, R O R, इसको कहते हैं विलियमसन, विलियमसन कंटिन्यूटी, सतत अपक्रिया, कंटिन्यूटी सतत अपक्रिया, विलियमसन सतत रिएक्शन। ये केवल क्या है? Williamson ether. Next, negative iodoform test, ये तो आयोडोफॉर्म टेस्ट देगा, इसमें ये ग्रुप है तो ये देगा और ये देगा ही देगा, पहला वाला, ये नहीं देगा, ये देगा। तो कौन आयोडोफॉर्म टेस्ट नहीं देगा, वो कौन सा है? सेकेंड। सिंपल सी बात है ये, तेजी से, क्योंकि आप तेजी से, जिसको इस साल क्रैक करना है साथ चलो जितना हो सकता है काम। ये PMT में आया क्वेश्चन है, orthonitrophenol paranitrophenol can be separated by steam distillation. Correct answer इसका स्टीम डिस्टिलेशन। एक वोलेटाइल हो जाएगा, एक नहीं होगा, ठीक है ना। नेक्स्ट, ठीक है ना, एनसीईआरटी लाइन के क्वेश्चन है। Order of boiling point, boiling point directly proportional to molecular weight, और जैसे जैसे ब्रांचेस बढ़ेंगी बॉइलिंग पॉइंट क्या होगा, कम होगा। तो वन degree, two degree, three degree, कौन सा होगा? फर्स्ट, बोलो, ठीक है ना। Seventeen, phenol N N two H two S O four, H two N O H, N O जाके लगता है, कौन सी रिएक्शन है? लीबरमान। Phenol की N N two H two S O four वाली रिएक्शन क्या आपको एन ओ लगता है ना, वो कौन सी रिएक्शन होगी? लीबरमान। और एक लीबरमान नाइट्रोसो टेस्ट अलग होता है। Question number seventy one, in the following group, निम्न समूहों को देखो, इधर ग्रुप देख लिया, ओ ए सी, ओ एम ई, इसमें लिविंग ग्रुप वो अच्छा होता है जो निकलने के बाद ना आए, स्टेबल रहे। भाई निकल के फिर आ जाएगा, काहे का अच्छा लिविंग ग्रुप। तो लिविंग ग्रुप जो निकले उस पर माइनस चार लगा के देख लो, जिसका कार्बेनायन अधिक स्टेबल होगा लिविंग ग्रुप उतना ही अच्छा होगा। तो कौन निकलने पर नहीं आता है? C F three strong minus I effect, ठीक है ना। तो आंसर कौन सा होगा? सबसे अधिक फोर, फिर थ्री, फिर वन, फिर टू। देख रहे हो ना, कार्बेनायन जितना अच्छा स्टेबल होगा, माइनस आई, अरे टोसिल ब्रोसिल नोसिल याद करो। लिविंग ग्रुप वो अच्छा होगा जो जिसका माइनस चार्ज उस पर बना दो, जिसका कार्बेनायन अधिक स्टेबल होगा उसका लिविंग, वो अच्छा लिविंग ग्रुप होगा। Leaving group is directly proportional to stability of carbanion, ठीक है। नेक्स्ट सेवेंटी टू, ये देखो, ये है, बना दिया, बना दिया, या ठीक है ना। अब जो H2O निकलने के बाद, जिसका H2O निकलने के बाद स्टेबल का कंपाउंड बन रहा होगा, देख रहे हो ना, H2O निकला, ये H2O निकला, ये H2O निकला, ये H2O, कौन अधिक स्टेबल बन रहा है, ये बन रहा है, तो इसका निर्जलीकरण आसानी से होगा। इस क्वेश्चन में कॉम्प्लिकेशन भी हो सकती थी अगर यहां पे लगा देते तो, ठीक है ना। वैसे इसका कार्बोकैटायन भी, खैर इसमें तो सिंपल H2 निकलने के बाद देख लो कौन अधिक स्टेबल है, तो यहाँ डबल सिंगल डबल, इसमें केवल डबल बॉन्ड, इसमें हाँ यहाँ पे मुद्दा आ सकता है, देख लो। अब यहाँ फर्स्ट और थर्ड में कंफ्यूज हो सकता है बच्चा कि दोनों में सर सेम स्टेबिलिटी है। रुक जाओ रुक जाओ, अच्छा क्वेश्चन है ये, रुक जाओ। सबसे पहले हमने H2 निकाल दिया, कौन अधिक स्टेबल बना, फर्स्ट और थर्ड, ये दोनों तो लास्ट में है। अब यहाँ कार्बोकैटायन बनाओ, यहाँ कार्बोकैटायन बनाओ, देखो कौन अच्छा कार्बोकैटायन है। CO के बगल में प्लस चार्ज क्या हो जाएगा, माइनस आई इफेक्ट, और माइनस आई इफेक्ट स्टेबिलिटी को क्या करता है, कम करता है, इसलिए आंसर क्या होगा, फर्स्ट। ठीक है ना। क्या किया बेटा, फिर दोबारा ध्यान सुन लो, क्वेश्चन बहुत अच्छा है, ध्यान से सुनो, ध्यान से इधर देखो। पहले हमने H2 निकाल दिया, डबल बॉन्ड बनाया, फिर H2 निकाल दिया, डबल बॉन्ड बनाया, ठीक है। हमने देखा फर्स्ट और थर्ड दोनों सेम स्टेबल दिख रहे हैं, तो हमने क्या बना दिया वहां, कार्बोकैटायन। अब कार्बोकैटायन की जो बात है, यहां प्लस चार्ज, यहां प्लस चार्ज, कौन सा कार्बोकैटायन अधिक स्टेबल, ये, क्योंकि CO का क्या लगेगा, minus I, minus I carbocation की स्टेबिलिटी को क्या करता है, कम करता है, ठीक है। चलें क्वेश्चन समझ में आ गई, दोनों का प्रोडक्ट पे देखा, उसके बाद से कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी देखी। अच्छा क्वेश्चन है बेटा। नेक्स्ट, साइक्लोहेक्सेनॉल से साइक्लिन, साइक्लोहेक्सेनॉल है और इससे बनाना आपको साइक्लोहेक्सीन, सही है। ल्यूकास टेस्ट नहीं, concentrate S three P O four, S three P O four क्या करेगा, पानी निकाल देगा, क्या बन जाएगा, साइक्लोहेक्सीन। Best आंसर कौन सा है ये। नेक्स्ट, HBr, benzyl नहीं है तो बड़े वाले का के साथ OH और छोटे वाले के साथ क्या हो जाएगा, ब्रोमाइड। यहीं अगर जो कौन सी रिएक्शन होगी ये SN2, अगर यहीं बेंजिल होता, बेंजीन CS2 होता, तब इसके साथ गड़बड़ होता मामला। तो कौन सा हो जाएगा आंसर, फोर्थ। तो 74 का क्या हो गया, फोर्थ। नेक्स्ट 75, इसी रिएक्शन का इंतजार था। OH Kolbe reaction, N A O H C O two H plus, सीधे लिख दिया हमने यहां तक की बात, यहां तक की H plus की क्या हो जाएगा, सैलिसिलिक एसिड, याद करो O H C O O H. अब anhydride C S three C O whole twice O, तो यहां से नहीं निकलेगा यहां पे, तो ये हो जाएगा O C O C S three, और यहाँ क्या हो गया सी ओ एच, क्या है ये, एस्पिरिन, समझ गए ना। O N A C O two H plus, यहाँ बन जाएगा तुम्हारा सी ओ एच इस पे, फिर एसिटिक एनहाइड्राइड उसके साथ रिएक्शन करोगे क्या बन जाएगा, एस्पिरिन। दोबारा कर दें क्या इसको, तो आंसर इसमें कौन सा हो गया, 75 में फर्स्ट ही आ गया। दोबारा इसको कर दें क्या, यहां से ये कर देना, ये तो समझ गए कौन सी रिएक्शन है, कोल्बे, सीधे ऑर्थो पे क्या जाएगा सी ओ एच, ये कर देते हैं, रुक जाओ, C S three C double bond O O C O C S three, तो ये एच, तो यहाँ क्या हो गया O C O C S three. बोलो यहां तक की रिएक्शन हो गई कोल्बे वाली। फिर एनहाइड्राइड का, इसके एसिटिल क्लोराइड के साथ भी करते तो बेंजोइक एसिड नहीं करेगा, तो ये क्या बना आपका, एस्पिरिन। ठीक है दोस्तों, ठीक है, 75 क्वेश्चन हो गए। अब आप इसमें क्वेश्चन को आप खुद ही इसको एक बार देख के करो, ठीक है ना, उसके बाद से अपना आंसर देखना है, फिर उसकी एक्सप्लेनेशन देखनी है। अगर आप रेस में हो तो ये तुरंत रिएक्शन आपको पता चल जाएगी कौन सी रिएक्शन है, कोल्बे, आगे एनहाइड्राइड एनसीईआरटी की रिएक्शन है, एस्पिरिन बन जाएगा। ठीक है, तो बेटा एक एक क्वेश्चन पहले खुद कोशिश करना बेटा, अपना मकसद दूसरे टाइप का है कि आप तक बच्चों के जाए, अपना मोबाइल में खेलते देखते रहे, पहला क्वेश्चन देखा लिखा, अगर उसको देखते देखते तुम्हें आ रहा है तो कोई दिक्कत है नहीं, अच्छा चल रहा है तुम्हारा काम, तो मतलब कॉन्फिडेंस से लबालब हो जाओ, अगर आ रहा है तो आपका Best है, ठीक है ना, सही है, जय जयकारा कर दो, सेट करो काम, ठीक है, thank you. हाँ अच्छा करोगे ना, ठीक है, best of luck, thank you बेटा।